जय श्री रामाकृष्ण। राणावत डाइट में आपका स्वागत है। तनाव नहीं होने का तनाव। चौंक गए ना आप? जी हाँ, तनाव नहीं होने का तनाव। मैं बात बता रहा हूँ लिंग अनुत्थान को या लिंग ढीलापन को एक शारीरिक परिवर्तन मान लिया जाता है और इस मानसिक परिवर्तन को असहाय भययुक्त मान लिया जाता है। इस प्रकार से डर होता है जो असुरक्षा का भाव उत्पन्न करता है। ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। मैं Dr. Raghunath Singh Ranawat, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूँ कि युवा लोगों के अंदर लैंगिक शिथिलता की वजह से उन्हें एक वैवाहिक जीवन के लिए एक समस्या जो दिमागी एक खतरा उत्पन्न होता है उससे संबंधित बता रहा हूँ। उन व्यक्तियों में दिमाग में बैठता है कि संतान उत्पत्ति होगी कि नहीं होगी, संतान उत्पत्ति नहीं होगी के भाव की समस्या मानसिक असफलता की वजह से असंतोष उत्पन्न होता है और दैनिक कार्यों में मानसिक क्षुब्धता भी उत्पन्न होती है और एक तनाव का स्वरूप पैदा हो जाता है। आधुनिक मनोवैज्ञानिकों ने शोध से ज्ञात किया है, पता चलता है कि 75% रोगों का कारण तनाव होता है, जो मैं मानसिक तनाव की बात कह रहा हूँ। और मानसिक तनाव ये हस्तमैथुन के बाद व्यक्तियों में असाधारण अनुक्रिया करने के लिए बाध्य करता है। ये अवस्था तनाव कहा जाता है। मानसिक, शारीरिक, दैहिक स्त्री महिला के प्रति कोई फीलिंग नहीं होती है तो चिंता, क्रोध, भय भी उत्पन्न होता है। साथ ही दैहिक समस्याएं भी खड़ी हो जाती है, जिसमें पेट की गड़बड़ियां, रक्तचाप, दिल की धड़कन, धड़कन का बढ़ जाना, फिर मैथुन चुनौतियों का खतरा महसूस करता आदमी, और उसके बाद में फिर एक डर का प्रतिबिंब होने से पलायन होने को मजबूर करता है। पर आप लोगों को चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। इसमें आपको एक मनोवैज्ञानिक परामर्श की आवश्यकता है।
हो सकता है पेट की गड़बड़ियों की वजह से एक डाइटिशियन, एक वैद्यराज जी, एक हकीम जी से आपको सहायता की ज़रूरत पड़ सकती है। आप संतोष से, स्थिर मन से अपने निकट अच्छे वैद्यराज जी, अच्छे हकीम जी, अच्छे साइकोलॉजिस्ट, अच्छे डाइटिशियन हों, आप उनसे संपर्क करें और आपके भय, क्रोध, चिंता का निवारण करें, सफलता मिलेगी। हमें कई बार व्यक्ति काफ़ी टिप्पणियाँ में भद्देपन की टिप्पणियाँ लिख देते हैं, उसके बारे में मैं वीडियो बनाऊंगा आगे, पर अच्छी टिप्पणी हो तो हम अच्छी टिप्पणी का जवाब देंगे। जो एक फ्री के तौर पे उपचार चाहते हैं उसका तो टिप्पणी में हम जवाब दे सकते हैं, पर व्हाट्सएप के ऊपर हमें लगातार अगर कोई सवाल जवाब करे तो हम देने में असमर्थ हैं, क्योंकि हमारा निजी जीवन अभ्यास में होता है। और दूसरी बात ये भी होती है कि हम सबको जवाब नहीं दे पाते हैं। कुछ लोग फ़ोन के ऊपर फ़ोन कर लेते हैं, उन्हें ये ज्ञात नहीं होता है कि आपने कोई अपॉइंटमेंट लिया नहीं है, आप बेवक्त फ़ोन कर लेते हो। हम फ़ोन करने के लिए सख्त मना करते हैं और ऐसे लोगों को हम ब्लॉक कर देते हैं। देखते रहिए, अगले नए अपडेट वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।